Hi guys, welcome back to Amplifier Connection. आवाज़ थोड़ी सी कम आ रही होगी क्योंकि काफ़ी रात में वीडियो बना रहा हूँ। तो आज की जो वीडियो है हमारी गाइज वो है स्पेशली जो भाई बढ़िया बढ़िया कंपनी के Amplifier और बढ़िया बढ़िया कंपनी के subwoofer यूज कर रहे हैं, लेकिन उनको फिर भी Bass नहीं मिल रही है। अपने स्पीकर से, अपने Amplifier से उनको Bass नहीं मिल रही है। तो उसका क्या रीज़न होता है और बढ़िया Bass के लिए क्या-क्या करना होता है, तो इस वीडियो में इन्हीं चीज़ें के, के बारे में जानेंगे थोड़ा सा, और क्या कुछ करना होता है हमें वो इस वीडियो में जानेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और जो नए व्यूअर हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं subwoofer की। तो मैंने कई बार बोला है वीडियो में कि भाई बढ़िया subwoofer यूज करो Bass के लिए, बढ़िया Amplifier का होना ज़रूरी है। दूसरी चीज़ ये है कि भाई आरएमएस मैच होनी चाहिए subwoofer के साथ, Amplifier के साथ, मतलब एक प्रॉपर आपका सिस्टम होना चाहिए पूरा, ठीक है, कि हाँ भाई Amplifier भी बेस्ट है, subwoofer भी बेस्ट है, ठीक है। तो ये चीज़ें होने के बावजूद भी कई बंदे ये बोलते हैं कि भाई हमें Bass नहीं मिल रही है। तो उसका एक सबसे बड़ा जो मेन रीजन है गाइज वो है हमारा इनक्लोजर, ठीक है। तो यहाँ पे इनक्लोजर की बात अगर हम करते हैं तो इनक्लोजर यहाँ पे काफ़ी टाइप के इनक्लोजर होते हैं, लेकिन जो मेन इनक्लोजर होते हैं जो नॉर्मली यूज होते हैं तो वो होते हैं तीन तरह के। तो जैसे इनके अंदर हमारा एक पोर्टेड होता है, सील्ड होता है और एक बैंड पास होता है, ठीक है। ज़्यादातर इन्हीं जो हमारे इनक्लोजर होते हैं, जो जिसको हम Box भी बोल देते हैं, स्पीकर Box भी बोल देते हैं, तो इन्हीं का यूज किया जाता है, सील्ड का, पोर्टेड का और बैंड पास का, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं है गाइज कि आप मुंह उठा के किसी भी subwoofer के लिए, किसी भी स्पीकर के लिए अपना खुद डिजाइन करो, ठीक है। अगर आप प्रॉपरली उस चीज़ के लिए मास्टर हैं उस चीज़ में कि हाँ मेरे को डिज़ाइन करना आता है, कोई Box कोई इनक्लोजर डिज़ाइन करना आता है आपको स्पीकर के हिसाब से, तो आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन आपको किसी चीज़ का पता ही नहीं है, डायमेंशन का ही नहीं पता है आपको कि भाई इस subwoofer के लिए कौन सा इनक्लोजर बेस्ट है, स्पीकर के लिए कौन सा इनक्लोजर बेस्ट है, आउटडोर के लिए कौन सा ठीक रहेगा, इंडोर के लिए कौन सा ठीक रहेगा। अगर आपको इन चीज़ों का पता नहीं है तो आपको इनक्लोजर भी बाहर से ही बनवा लेना चाहिए। यही मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा बस, ठीक है, कि जब तक आपका इनक्लोजर बढ़िया तरीके से मतलब डिजाइन नहीं किया जाएगा तब तक आपकी जो साउंड क्वालिटी है उसको आप इम्प्रूव नहीं कर सकते हो किसी भी तरीके से। चाहे आप कितना भी बढ़िया Amplifier, कितना भी बढ़िया subwoofer लगा लो अपने घर में, अपनी गाड़ी में, जब तक आपका इनक्लोजर का बढ़िया डिजाइन नहीं होगा, इनक्लोजर बढ़िया नहीं होगा आपका, तो आप उसके अंदर से Bass या फिर साउंड की जो क्वालिटी होती है वो आप नहीं ले पाएंगे, चाहे आप कितने भी, कितना भी जोर लगा लो, ठीक है।
लेकिन अगर आपका इनक्लोजर बढ़िया है, इनक्लोजर अगर बढ़िया तरीके से डिजाइन है, तो आप लोकल subwoofer भी यूज करते हो, लोकल Amplifier भी यूज करते हो, तो गाइज उसके अंदर भी आप बेटर परफॉर्मेंस ले सकते हैं अगर आपका इनक्लोजर बेस्ट है तो, ठीक है। तो जो हमारी जड़ होती है साउंड क्वालिटी की, वो हमारा इनक्लोजर ही होती है। सबसे मेन चीज़ इनक्लोजर है, बस ये बात आप एक दिमाग में बैठा लो आज, ठीक है। क्योंकि जो फ्रिक्वेंसीज बनती हैं वो इनक्लोजर में ही बनती हैं। आप खाली subwoofer को बिना इनक्लोजर के बजा के देखना कभी, Bass ही आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये बज रहा है, ठीक है। किसी भी स्पीकर को बिना इनक्लोजर के चला के देखना, तब पता चलेगा आपको कि इनक्लोजर की मतलब क्या वैल्यू होती है, ठीक है। तो सबसे मेन चीज़ जो होती है हमारी वो इनक्लोजर ही होता है। उसके बाद फिर जो क्वालिटी रहती है वो रहती है फिर subwoofer पे और Amplifier पे, ठीक है। तो उम्मीद आपको समझ में आ गई होगी मैं क्या समझाने वा समझा रहा हूँ आपको। अगर बस यही ध्यान देना है कि भाई जो आप इनक्लोजर ले रहे हो उसको ध्यान दो कि आपको बैंड पास चाहिए, पोर्टेड चाहिए, सील्ड चाहिए, ये सारी चीज़ें subwoofer के ऊपर डिपेंड होती है कि वो कौन से इनक्लोजर के लिए बेस्ट है। अगर आप इन बातों को समझ जाते हो कि बेस्ट कौन सा है, किस हिसाब से कौन सा लेना चाहिए, तो आप प्रॉपरली एक अपना बढ़िया साउंड सिस्टम रेडी कर सकते हो अपने आप भी, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना है, और जो नए बंदे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइज। तो उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, इस बात का आपको ज़रूर गौर करना है, जब भी आप कोई भी म्यूज़िक सिस्टम ले रहे हो, Amplifier ले रहे हो या फिर subwoofer ले रहे हो, subwoofer ले रहे हो तो भाई देखो उसके अंदर एक मैनुअल होता है, उसके ऊपर सब कुछ लिखा रहता है कि भाई इस इस डिज़ाइन का मतलब लेंथ, चौड़ाई, लंबाई सब कुछ लिखा होता है कि ऐसा इनक्लोजर आपको इसके लिए रेडी करना है, ठीक है। जैसे हम सोनी, पाइनियर, JBL वगैरह वगैरह लेते हैं तो इन पे सब पे मैनुअल मिलता है हमको इनक्लोजर बनाने का, ठीक है, जिससे हम जो इसकी फ्रिक्वेंसी जो होती हैं उनको हैंडल कर सकते हैं। हमको जो फ्रिक्वेंसी चाहिए उस फ्रिक्वेंसी का हम इनक्लोजर रेडी कर सकते हैं मैनुअल से, ठीक है। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।